कहते हैं Bollywood में रिश्ते भी दिखावे के होते हैं, लेकिन अगर बात करें priyanka chopra और kareena kapoor की, तो ये दोनों एक दूसरे से इतनी ज़्यादा नफरत करती है कि कभी भी दिखावे के लिए भी इन्होंने एक दूसरे से दोस्ती नहीं रखी। फिल्मों को लेकर, नंबर वन एक्ट्रेस बनने को लेकर, सुंदरता के मामले में किसका ज़्यादा अच्छा फैशन सेंस है, बॉयफ्रेंड से लेकर बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड्स तक, इन सब चीज़ों में इन दोनों एक्ट्रेसेस का झगड़ा हो चुका है। और आज Bollywood's Biggest Fight में हम priyanka और kareena की Biggest Fight के बारे में बात करेंगे। priyanka और kareena ने पहली बार एक साथ काम किया था 2004 की फिल्म aitraaz में। इस फिल्म में जहां kareena kapoor ने akshay kumar की वाइफ का रोल निभाया था, वो एक पॉजिटिव किरदार में थी, वहीं priyanka chopra इस फिल्म में एक वैम्प के रोल में थी। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों ही एक्ट्रेसेस में बहुत अच्छी पटती थी। इनफैक्ट दोनों एक दूसरे के बेस्ट सीन्स के लिए एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट भी किया करती थी, साथ ही एक दूसरे की परफॉर्मेंस को भी प्रेज करती थी। लेकिन जैसे ही ये फिल्म रिलीज हुई और क्रिटिक्स के रिव्यूज आए, तभी से इन दोनों के बीच दरार आ गई। वेल, aitraaz फिल्म का पूरा लाइमलाइट अगर किसी ने लिया है तो वो है priyanka chopra। priyanka chopra का जो किरदार था, उस किरदार ने kareena के किरदार को ओवरपावर किया था। priyanka chopra को इंडस्ट्री में आए हुए दो साल ही हुए थे। वहीं अगर बात करें kareena kapoor की, तो वो priyanka से थोड़ी सीनियर थी। ऐसे में इतना जल्दी priyanka का इतनी लाइमलाइट में आना शायद kareena को बर्दाश्त नहीं हुआ। इनफैक्ट aitraaz फिल्म के बाद जहां अवार्ड फंक्शंस में kareena का कहीं जिक्र तक नहीं हुआ, वहीं priyanka chopra ने जीत लिया Filmfare award for best actor in a negative role. और यहीं से शुरू हो गया दोनों के बीच कंपटीशन, और ये कंपटीशन टाइम के साथ-साथ हमेशा नजर आता रहा है। ये 2006 में ये दोनों एक्ट्रेसेस एक साथ नजर आई थी फिल्म don में, जहां priyanka chopra इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस थी, वहीं kareena kapoor ने इस फिल्म में एक आइटम नंबर दिया था। priyanka chopra की don फिल्म में काफी तारीफ हुई थी, उनकी परफॉर्मेंस काफी स्टनिंग थी। वहीं इसी साल kareena kapoor हमें नजर आई थी ओमकारा फिल्म में, और इस फिल्म में kareena की भी काफी तारीफ हुई थी। वेल, अवार्ड्स तो इन दोनों में से किसी को भी नहीं मिले इस साल, लेकिन नॉमिनेशंस में kareena kapoor ज्यादा रही। फिर आया साल 2007, जिसने kareena को एकदम टॉप में लाकर खड़ा कर दिया और वो आ गई नंबर वन पर। जी हाँ, 2007 में kareena kapoor ने जब जब we met film में गीत का रोल किया तो उन्होंने इंडस्ट्री के साथ-साथ बहुत सारे लोगों का दिल जीत लिया। हर दूसरी लड़की गीत के कैरेक्टर से खुद को कनेक्ट करने लग गई और गीत सबके दिल में बस गई। इसके साथ ही kareena को मिल गया बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड। वहीं अगर 2007 में priyanka chopra की बात करें तो don जैसी फिल्म देने के बाद 2007 पूरा साल priyanka chopra के लिए बहुत ही फ्लॉप ईयर रहा। इस साल उनकी जो भी फिल्में आई वो बॉक्स ऑफिस पर धड़ल्ले से फ्लॉप हुई। ये फिल्में थी सलाम इश्क और बिग ब्रदर। फिर आया ईयर 2008, जो कसर 2007 में priyanka की बाकी रह गई थी वो कसर उन्होंने पूरी निकाली 2008 में। इस साल priyanka chopra ने कुछ बेहतरीन फिल्मों में काम किया, जैसे कि फैशन और दोस्ताना। इन दोनों ही फिल्मों में priyanka chopra की परफॉर्मेंस की काफ़ी तारीफ हुई। और अगर बात करें फैशन फिल्म की तो फैशन फिल्म के लिए priyanka chopra को ना सिर्फ बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड मिला, बल्कि इस फिल्म ने priyanka chopra को बेस्ट एक्ट्रेस का नेशनल अवार्ड भी जितवा दिया। ऑन द कॉन्ट्ररी अगर बात करें kareena kapoor की तो ये साल kareena kapoor के लिए बहुत बड़ा फ्लॉप ईयर गया था। इस साल बॉक्स ऑफिस पर kareena kapoor की जो भी फिल्में आई वो या तो फ्लॉप थी या फिर एवरेज फिल्म्स थी, जैसे कि टशन जो बहुत बड़ी डिजास्टर थी, वहीं गोलमाल रिटर्न्स जो कि गोलमाल सीरीज में से ही सबसे कमजोर फिल्म मानी जाती है। और इस साल जहां हर तरफ priyanka chopra का नाम हो रहा था, वहीं kareena kapoor का तो अवार्ड फंक्शंस में कहीं नॉमिनेशन भी नहीं आया था। इस साल priyanka chopra ने kareena से न सिर्फ बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड्स छीने थे, बल्कि kareena की एक और बहुत प्यारी चीज priyanka ने उनसे छीन ली थी, वो थे उनके बॉयफ्रेंड। जी हाँ, kareena kapoor जो पहले shahid kapoor को डेट कर रही थी, अब priyanka chopra और shahid kapoor के अफेयर की खबरें आ रही थी। और ये खबरें तब कंफर्म हो गई जब priyanka के घर पे अर्ली मॉर्निंग आईटी की रेड पड़ी और जब आईटी ऑफिसर्स वहां पर गए तो घर पर shahid kapoor भी मौजूद थे। वेल, कॉम्प्लेक्स तो होना ही था। kareena kapoor जो Bollywood की फैमिली से बिलोंग करती है, जो एक लिगेसी से आती है, वहीं अगर बात करें priyanka chopra की तो वो है तो नॉन फिल्मी बैकग्राउंड से, लेकिन वो भी मिस यूनिवर्स रह चुकी थी। इसीलिए दोनों ही एक्ट्रेसेस में से कोई भी एक दूसरे के सामने झुकने को ही तैयार नहीं थी। priyanka हालांकि Bollywood के फील्ड से थी नहीं, लेकिन जिस तरह से उन्होंने Bollywood के इस माहौल को कैच किया, उतना जल्दी शायद ही कोई एक्ट्रेस इस Bollywood के माहौल में ढल पाई होगी। इनफैक्ट हर एक फिल्म के साथ साथ हम नोटिस कर सकते हैं कि priyanka chopra के लुक्स, उनकी एक्टिंग और उनके बात करने के तरीके में किस तरह से चेंजेस आए। वेल, जहां पर बात करने के तरीके की बात हो रही है तो एक टाइम के बाद kareena kapoor को priyanka इस कदर बर्दाश्त नहीं हो रही थी कि kareena जब priyanka की फिल्मों की गलतियां नहीं निकाल पाई तो उन्होंने priyanka के एक्सेंट पर कमेंट करना शुरू कर दिया। बात है koffee with karan season 3 की। 2010 में kareena kapoor भी इस शो में गई और जब करण जौहर ने kareena kapoor को पूछा कि अगर तुम्हें मौका मिलता है priyanka chopra को इंटरव्यू करने का तो तुम priyanka chopra से क्या सवाल करोगी, तो kareena ने तपाक से जवाब दिया, मैं उनसे पूछूंगी कि तुम्हें ये एक्सेंट कहाँ से मिला। उनके कहने का मतलब था कि priyanka chopra पहले जब आई थी तब अलग तरीके से बात करती थी, लेकिन अब वो एक एक्सेंट में बात करती है जो कि काफ़ी फेक लगता है। इसीलिए kareena ने तब उनके एक्सेंट को पॉइंट आउट कर दिया था। इसके बाद priyanka chopra भी जब सेम शो यानी कि koffee with karan में गई तो करण जौहर, जो कि कंट्रोवर्सीज क्रिएट करने के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने kareena का ये आंसर priyanka को बताया और priyanka से पूछा कि kareena का आपके एक्सेंट के बारे में ये कहना है। इस पर priyanka ने kareena को जवाब देते हुए नेशनल टेलीविजन पर कहा कि मेरा ये एक्सेंट वहीं से आता है जहां से तुम्हारे बॉयफ्रेंड सैफ का एक्सेंट आता है। ये वो टाइम था जब इन दोनों एक्ट्रेसेस का ये झगड़ा नेशनल टेलीविजन पर भी नजर आ गया था, लेकिन ये तो शुरुआत थी। हद तो तब हो गई जब kareena से एक बार इंटरव्यू में पूछा गया कि हर बार मीडिया priyanka से kareena को कंपटीशन करवाती है, तो इस पर kareena का क्या कहना है कि दोनों में से कौन बेस्ट एक्ट्रेस है। kareena ने इस पर जो जवाब दिया उससे तो वाकई में priyanka chopra को भी काफी चोट लगी। kareena ने इस पर जवाब दिया कि Bollywood में वो रानी मुखर्जी के अलावा किसी को भी अपना कंपटीशन नहीं मानती है। फिर जब इंटरव्यू में क्लियर करने के लिए पूछा कि priyanka chopra के बारे में आपका क्या कहना है, इस पर उन्होंने ये कह दिया कि हम यहाँ पर अभी एक्ट्रेसेस की बात कर रहे हैं, यानी कि kareena ने अपने सेंटेंस से कह दिया कि वो priyanka chopra को एक्ट्रेसेस की लिस्ट में ही नहीं मानती है। लेकिन priyanka chopra भी चुप रहने वाली नहीं थी। अगर kareena kapoor Kapoor खानदान से है तो priyanka chopra भी यहाँ तक पहुंची है अपनी मेहनत और अपनी काबिलियत के दम पर, इसीलिए वो ऐसे ही किसी से भी सुनकर लेने वाली नहीं थी। इसीलिए priyanka ने kareena के इस स्टेटमेंट को जवाब देते हुए कहा कि kareena मेरे बारे में ऐसा बोल सकती है क्योंकि वो मेरे से बहुत ज्यादा सीनियर है, इसीलिए वो क्वालिफाइड है मुझ पे कमेंट करने के लिए। वेल, ये तो एक ग्लोबल फैक्ट है कि किसी भी लड़की को अपने आप को सीनियर या एजेड कहलाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। और अगर बात करें kareena kapoor की, तो उन्होंने तो ये एज वाला टैग अपने साथ कभी लगाया ही नहीं है। उन्होंने हमेशा कोशिश की है कि वो अपनी एज से बहुत कम लगे, फिर भले ही वो शादीशुदा हो जाए या फिर एक बच्चे की माँ हो जाए। ऐसे में priyanka chopra का ये स्टेटमेंट kareena को चिढ़ा देने वाला था। Bollywood में इन दोनों एक्ट्रेसेस ने जैसे जैसे टाइम निकाला, दोनों ही अपने करियर को लेकर मैच्योर होती रही। अब ये बॉयफ्रेंड्स के लिए, अच्छे लुक्स के लिए या एक्सेंट के लिए एक दूसरे को नहीं चिढ़ा रही थी, अब ये दोनों एक दूसरे को चिढ़ा रही थी अच्छा काम करके। priyanka chopra के पास नेशनल अवार्ड था, लेकिन kareena kapoor को अभी तक नेशनल अवार्ड नहीं मिला था। ये 2012 में kareena kapoor ने उस सेम डायरेक्टर के साथ काम किया जिस डायरेक्टर के कारण priyanka chopra को नेशनल अवार्ड मिला था।
यानी कि मधुर भंडारकर। जी हाँ, इस साल kareena kapoor काम कर रही थी फिल्म हीरोइन में मधुर भंडारकर के साथ। वैसे फिल्म हीरोइन के लिए मधुर की फर्स्ट चॉइस ऐश्वर्या राय थी, लेकिन ऐश्वर्या ने एंड में वॉकआउट कर लिया। फाइनली ये फिल्म आकर मिली kareena kapoor को। इस फिल्म के प्रमोशन के दौरान kareena kapoor से जब पूछा गया कि मधुर भंडारकर के प्रोडक्शन की कौन सी फिल्म आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, तो उन्होंने ये कह दिया कि मधुर भंडारकर की आज तक की सबसे अच्छी कोई फिल्म है तो वो फिल्म हीरोइन है। तब उनको कॉन्ट्रडिक्ट करते हुए पूछा गया कि फैशन जिसके लिए priyanka chopra को नेशनल अवार्ड मिला वो फिल्म भी आपको पसंद नहीं, तो उनका कहना था कि नहीं, उन्हें तो हीरोइन फिल्म ही पसंद है और जहां तक बात है ये नेशनल अवार्ड्स की, तो वो इन सब चीज़ों पर ज़्यादा बिलीव नहीं करती है। उनके लिए एक फिल्म का मतलब वही है कि फिल्म एंटरटेनिंग होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस फिल्म को देखने के लिए आनी चाहिए, अवार्ड वगैरह से उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जाहिर सी बात है, बेबो के ये कमेंट्स जब priyanka chopra के कानों तक पहुंचे और मीडिया में जब सब तरफ खबरें आ गई कि kareena kapoor ने कहा है कि हीरोइन फिल्म ही आज तक की सबसे अच्छी फिल्म है और नेशनल अवार्ड उनके लिए कोई मायने नहीं रखते हैं, ऐसे में priyanka chopra भी kareena kapoor के इन स्टेटमेंट्स पर अपना रिएक्शन देते नजर आई और वाकई में उन्होंने जो रिएक्शन दिया उससे kareena kapoor को एक बार फिर से अपने ही शब्दों की खानी पड़ी है। priyanka chopra ने सिर्फ इतना सा कहा कि वेल, जो ये कह रहा है कि उन्हें नेशनल अवार्ड से कोई लेना देना नहीं है, वो ये इसलिए कह रहा है क्योंकि उसके लिए अंगूर खट्टे हैं। इतना कहकर priyanka chopra ने अपनी बात ही खत्म कर दी। और अगर बात की जाए हीरोइन फिल्म के बारे में kareena kapoor के दावे की, तो हीरोइन फिल्म मधुर भंडारकर की सबसे लोएस्ट फिल्म रही है जिसने बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास परफॉर्म नहीं किया और नेशनल अवार्ड तो दूर, kareena kapoor को बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड भी नहीं मिल पाया। इनफैक्ट अगर 2012 ईयर की ही बात हो रही है तो उसी साल priyanka chopra के भी कुछ फिल्में आई थी और कहा जा सकता है कि इस साल priyanka chopra ने अपने करियर की बेहतरीन फिल्में दी, जिसमें से एक फिल्म थी बर्फी, जो फिल्म priyanka chopra के करियर की एक बेहतरीन परफॉर्मेंस मानी जाती है। साथ ही इस साल वो अग्निपथ फिल्म में भी नजर आई थी। वेल, अगर डायरेक्टर्स की ही बात हो रही है तो एक और डायरेक्टर है जिनके साथ इन दोनों ही एक्ट्रेसेस ने आसपास ही फिल्में की, जैसे कि प्रकाश झा। जी हाँ, जहां प्रकाश झा के साथ फिल्म सत्याग्रह में kareena kapoor नजर आई थी, वहीं प्रकाश झा के साथ priyanka chopra नजर आई थी जय गंगा जल में। लेकिन ये दोनों ही एक्ट्रेसेस प्रकाश झा के लिए कुछ लकी साबित नहीं हो पाई। इसी दौरान आया ईयर 2015। ये वो टाइम था जब करीना भी अपने करियर में काफी अच्छा काम कर रही थी। जी हाँ, 2015 और उसके आसपास kareena kapoor ने कुछ बेहतरीन फिल्में की, जिसमें से एक है बजरंगी भाईजान। इसके अलावा उड़ता पंजाब, इस फिल्म की भी काफी तारीफ हुई थी। साथ ही सिंघम रिटर्न्स। इसके अलावा अगर बात करें priyanka chopra की, तो priyanka chopra भी इस टाइम बहुत ही बेहतरीन काम कर रही थी। वो हमें नजर आई फिल्म मारी कॉम में। इसके बाद वो हमें नजर आई फिल्म बाजीराव मस्तानी में, जिसमें वाकई में उन्होंने हार्ड हिटिंग परफॉर्मेंस दी थी और इस फिल्म से कई छोटे-छोटे सीन्स हैं priyanka chopra के जो काफी वायरल हुए हैं।
जो एक्सप्रेशंस इस फिल्म में priyanka chopra ने दिए हैं, शायद ही कोई एक्ट्रेस होती जो इस तरह से कमाल कर पाती। और उसके बाद दिल धड़कने दो, priyanka chopra एक के बाद एक सुपरहिट फिल्में देती जा रही थी। यही वो टाइम था जब priyanka का ध्यान हॉलीवुड की तरफ भी ज्यादा बढ़ गया था और वो Bollywood और हॉलीवुड दोनों की तरफ अपना टाइम बांटने लगी थी। वहीं अगर बात करें Bollywood की तो यहाँ पर अब दूसरी एक्ट्रेसेस आ गई थी, विद्या बालन, जो कि डर्टी पिक्चर, कहानी इन जैसी फिल्मों से अपनी एक्टिंग का लोहा मनवा चुकी थी। साथ ही आलिया भट्ट, जो सबसे यंग जनरेशन की नई एक्ट्रेस थी और कम ही टाइम में इन्होंने अपने आप को कमर्शियल सिनेमा के साथ साथ सीरियस सिनेमा में भी प्रूव कर दिया था हाईवे और उड़ता पंजाब जैसी फिल्मों से। कंगना रनौत आ गई थी, उनकी क्वीन सुपर हिट हुई थी। वहीं अगर बात करें दीपिका पादुकोण की तो अब संजय लीला भंसाली के साथ दीपिका पादुकोण ने रामलीला, बाजीराव मस्तानी जैसी फिल्में दे दी थी। साथ ही सुजीत सरकार के साथ की पीकू फिल्म जो कि काफी सुपर हिट हुई थी। यानी कि बॉक्स ऑफिस पर धीरे-धीरे दूसरी एक्ट्रेसेस आ रही थी। वहीं अगर बात करें kareena kapoor की तो ये वो टाइम था जब वो अपनी फैमिली के साथ काफी बिजी हो गई थी। वो शादी के बाद थोड़ा टाइम सैफ के साथ भी बिताना चाहती थी, इसीलिए थोड़ी कम फिल्में कर रही थी। और यही कारण था कि जब कोई मुकाबला ही नहीं रहा, जब कंपटीशन ही नहीं रहा, जब kareena और priyanka दोनों अलग-अलग इंडस्ट्रीज का हिस्सा बन गई, दोनों अलग तरीके की फिल्में करने लग गई, तब इन्होंने एक दूसरे के साथ सुलह कर दी। जहां kareena kapoor ज्यादातर कमर्शियल फिल्मों में नजर आती है, वहीं अगर बात करें priyanka chopra की तो वो Bollywood में बेहतरीन फिल्मों में तो नजर आती ही है जिसमें एक मैसेज होता है, साथ ही उनका ध्यान हॉलीवुड की तरफ भी बढ़ चुका है। टाइम के साथ साथ इन दोनों ही एक्ट्रेसेस ने अपने झगड़े को भी खत्म किया। ये दोनों एक दूसरे की तारीफ करते नजर आई। जिस वक्त priyanka chopra हॉलीवुड में काम कर रही थी तब kareena kapoor ने अपने कई इंटरव्यूज में priyanka के टैलेंट और उनके काम की तारीफ की और इन दोनों ने सारी नफरत उस दिन भुला दी जब ये दोनों एक साथ करण जौहर के शो पर आई। जी हाँ, इस शो पर आकर इन दोनों ने न सिर्फ एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट किया, एक दूसरे के काम की तारीफ की, बल्कि जिन चीज़ों के कारण ये पहले झगड़ा करती थी उन चीज़ों को मजाक में टालती नजर आई। जैसे कि एक टॉपिक था shahid kapoor का, जहां पर उन्होंने कहा कि यही एक चीज़ है जो हमारे दोनों के बीच में कॉमन है। आज ये दोनों ही एक्ट्रेसेस मैरिड हैं, अपनी अपनी फैमिली के साथ खुश है। जहां बात करें kareena kapoor की तो उन्होंने अपने से 10 साल बड़े सैफ अली khan से शादी की, वहीं priyanka chopra ने अपने से 10 साल छोटे निक जोनस के साथ शादी की। जहां kareena kapoor खुद शादी के बाद एक रॉयल फैमिली का हिस्सा बन गई, वहीं priyanka chopra के कॉन्टैक्ट्स भी कुछ कम नहीं हैं। ब्रिटेन की royal family member Meghan Markle उनकी बेस्ट फ्रेंड है। साथ ही अगर बात करें ईशा अंबानी की तो ईशा अंबानी भी priyanka chopra की बेस्ट फ्रेंड है। जहां kareena को शादी के बाद करोड़ों का पटौदी पैलेस गिफ्ट में मिला, वहीं अगर बात करें priyanka chopra की तो वो खुद आज एक बिजनेस वुमन है, वो एक्ट्रेस है, उनकी प्रोडक्शन कंपनी ने अवार्ड विनिंग फिल्में बनाई है। और रही बात पैलेस की तो उनके पास पैलेस नहीं तो करोड़ों की गाड़ी है, रॉल्स रॉयस, जिसमें जब भी वो इंडिया आती है तो उसी में घूमती नजर आती है मुंबई की रानी बनकर। वह कहते हैं ना कि जब तक लड़ाई नंबर वन की है तब तक तो कंपटीशन टफ रहेगा, लेकिन जब नंबर वन की ही पोजीशन कोई और ले लेगा तो वो कंपटीशन भी अपने आप ख़त्म हो जाता है। और ऐसा ही कुछ हुआ है priyanka और kareena के केस में। वेल, आपके हिसाब से सही मायने में कौन है बेहतरीन एक्ट्रेस, priyanka या kareena kapoor? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Bollywood के Biggest Fight में आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक और स्टोरी के साथ। तब तक के लिए लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.